Let's do question number 6 of exercise 3E, that is whole number. Question number 6 is on dividing 59761 by a certain number. हमने इस नंबर को किसी एक नंबर से डिवाइड किया तो क्वोशेंट आया हमारा 189 and the remainder is 37। Find the divisor. तो वो कह रहा है हमने इस नंबर को किसी डिवाइज़र से डिवाइड किया तो हमारा क्वोशेंट आया 189 और हमारा रिमाइंडर आया 37। तो वो डिवाइज़र क्या था वो बताना है। तो चलिए करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन में हमारा डिविडेंड दे रखा है, डिविडेंड कितना दे रखा है, that is 59761, 59761। और क्वोशेंट कितना दे रखा है, क्वोशेंट दे रखा है हमारा 189 और 37 हमारा है रिमाइंडर, रिमाइंडर है हमारा 37। तो हमें डिवाइज़र निकालना है। तो कैसे निकालेंगे, देखिए फॉर्मूला होता था हमारा dividend equals to quotient into divisor plus remainder, right. अब जो जो दे रखा है हम उसकी वैल्यूज़ उसके नीचे लिख लेंगे। डिविडेंड कितना दे रखा था 59761, क्वोशेंट दे रखा था 189, डिवाइज़र हमें निकालना है और हमारा रिमाइंडर था 37। अब हमेशा याद रखिएगा कि जो चीज़ यहाँ पे प्लस होती है इधर आके माइनस हो जाती है। तो हम क्या लिख सकते हैं इसको 59761 माइनस का 37 कर सकते हैं, इक्वल्स टू 189 इंटू डिवाइज़र। तो ये कितना आ गया माइनस करके 11 में से, देखिए मैं यहाँ पे डायरेक्टली कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे भी लिख के कर सकते हैं। 11 में से 7 गया इज 4, 5 बचा, 5 में से 3 गया is 2, 7 9 and 5 equals to 189 into divisor. अब डिवाइज़र कितना आ जाएगा, देखिए 189 इधर मल्टीप्लाई में इधर आके डिवाइड में हो जाएगा। तो मैं देखिए a equals to b हो या b equals to a हो, बात एक ही है। तो मैं इसको क्या लिख सकती हूँ, divisor equals to 59724 divided by 189 भी लिख सकती हूँ। देखिए मैंने कुछ नहीं किया, डिवाइज़र के साथ जो 189 था उसको डिवाइड में लाना था, तो मैंने डिवाइज़र इक्वल, मैं ये लिखूँ 59724 divide by 189 equals to divisor किया, डिवाइज़र इक्वल्स टू 59724 अपॉन 189, बात एक ही है। अब हम डिवाइड कर देंगे तो देखिए यहाँ पे मैं डिवाइड कर रही हूँ, 59724 को हमने 189 से डिवाइड किया तो 189 3 ज़ा कितना आया, 3 9 ज़ा 27, 3 8 ज़ा 24, 25, 26, 2 कैरी, 3 1 ज़ा 3, 4 5, तो ये 3 ज़ा गया हमारा 567। तो कितना आ गया, 7 में से 7 गया 0, 9 में से 6 गया 3 और हमने 2 उतार लिया। अब 189 2 ज़ा देखते हैं, 2 9 ज़ा 18, 2 9 8 ज़ा 16, 17 कैरी 1, 2 1 ज़ा 2 3, तो ये 1 ज़ा ही जाएगा 189। तो ये कितना आ गया, 12 में से 9 गया इज़ 3, 9 में से 8 गया इज़ 1 एंड 2 में से 1 गया इज़ 1। अब हमने 4 उतार लिया तो ये कितना आ गया, देखिए 189 को मल्टीप्लाई किया हमने 7 से, 7 9 ज़ा 63, 6 कैरी, 7 8 ज़ा 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 2 एंड 6, 7 1 ज़ा 7, 8 9 10 11 12 13। तो ये ज़्यादा है तो ये नहीं जाएगा। 189 को हम 6 से करें, 6 9 ज़ा 54, 6 8 ज़ा 48, 49, 50, 51, 52 एंड 53, 6 1 ज़ा 6, 7 8 9 10 11। तो ये सेम जा रहा है, तो ये आ गया 5 ज़ा 1 1 3 4, राइट। तो हमारा डिवाइज़र कितना आ गया, 315 is the answer. Let's do question number 7। Question number 7 कह रहा है on dividing 55390 by 299, 55390 को अगर 299 से हमने डिवाइड किया तो हमारा रिमाइंडर 75 बच रहा है। Find the quotient using the division algorithm. Division algorithm use करके हमें क्वोशेंट निकालना है। तो चलिए निकालते हैं। सेवेंथ क्वेश्चन में हमारा डिविडेंड दे रखा है, डिविडेंड इक्वल्स टू 55390, 55390 और डिवाइज़र दे रखा है 299 और हमारा रिमाइंडर है 75, राइट। तो एल्गोरिथम क्या होता था हमारा, एल्गोरिथम होता था division algorithm, that is dividend equals to quotient into divisor प्लस रिमाइंडर, ये होता था। तो डिविडेंड क्या है हमारा 55390, क्वोशेंट हमें निकालना है तो उसकी जगह क्यू लिख रही हूँ, इनटू डिवाइज़र है हमारा 299 और हमारा रिमाइंडर है 75। अब देखिए हमारा यहाँ पे सबसे पहले ऐड या सब्ट्रैक्ट की वैल्यूज़ जो होती हैं उनको दूसरी साइड ले आते हैं। तो यहाँ पे 75 ऐड का है तो इधर ले आएंगे लेफ्ट हैंड साइड, तो ये कितना आ गया 55390 minus 75 equals to quotient into 299। तो ये कितना आ गया, देखिए सब्ट्रैक्ट कर देते हैं तो ये आया 10 में से 5 गया 5, 8 में से 7 गया 1, 3 5 5 equals to quotient into 299। अब देखिए ये क्वोशेंट 299 क्वोशेंट के साथ मल्टीप्लाई में है तो इधर आके डिवाइड का हो जाएगा, तो क्वोशेंट इक्वल्स टू भी लिख सकती हूँ, ला डिवाइड में ही रही हूँ उसको, देखिए अपॉन 299। तो डिवाइड करके देखते हैं कितना आता है। यहाँ पे डिवाइड कर रही हूँ 55315 299 से डिवाइड किया तो 299 2 ज़ा 2 9 ज़ा 18, 2 9 ज़ा 18 एंड 19, 2 2 ज़ा 4 एंड 5, ये ज़्यादा हो जाएगा तो 1 ज़ा ही जाएगा, 1 ज़ा इज़ 299। तो कितना आया 13 में से 9 गया इज़ 4, 4 में से 9 नहीं जा सकता तो 14 में से 9 गया इज़ 5 एंड 4 में से 2 गया इज़ 2, 1 उतार लेंगे नीचे तो कितना आ गया 299, 8 ज़ा देखें 8 9 ज़ा 72, 8 9 ज़ा 72 प्लस 7 is 79, 8 2 ज़ा 16, 17 18 19 20 21 22 23। अब 299 को हमने 9 से मल्टीप्लाई करेंगे, 9 9 ज़ा 81, 9 9 ज़ा 81 प्लस 8 is 89, 8 carry 8 9 2 ज़ा 18, 19 20 21 22 23 24 25 26। तो ये ज़्यादा हो जाएगा तो that means 8 ज़ा ही जाएगा, 8 ज़ा इज़ 2392।
तो माइनस कर लेते हैं, कितना आया ये 11 में से 2 गया is 9 and 13 में से 9 गया is 4, 4 में से 3 गया 1 और यहाँ से ये 5 नीचे आ गया 1495। अब 1495 देखते हैं तो 299, 9 5 ज़ा 45 होता है, 5 से देखते हैं 5 9 ज़ा 45, 5 9 ज़ा 45 plus 4 is 49, 5 2 ज़ा 10 plus 4 is 14। Yes 5 ज़ा जा रहा है, ये आ रहा है 1495। तो सब्ट्रैक्ट करेंगे, रिमाइंडर 0 आ गया, तो इसका मतलब क्वोशेंट कितना आ गया हमारा 185 is the answer.